जब ईस्टमैन वनमानुष को पकड़कर उस पर एक्सपेरिमेंट शुरू कर देता है तो अपने पिता को बचाने के लिए एडम अपने जंगली दोस्तों की मदद से जैसे तैसे उस लैब तक तो पहुँच जाता है, लेकिन उसके साथी पकड़े जाते हैं, मगर एडम के पिता उसके साथ जाने से इनकार कर देते हैं। इतने में ईस्टमैन भी वहाँ पहुँच जाता है। वो एडम से कहता है कि उसके पिता यहाँ अपनी मर्ज़ी से रुके हुए हैं, लेकिन एडम को पता है कि उसके पिता अगर ईस्टमैन के खिलाफ गए तो वो उनके परिवार को नुकसान पहुँचा सकता है, इसलिए वे चुप है। लेकिन तभी जाते समय एडम फायर अलार्म को एक्टिवेट करके वहाँ से भाग जाता है। ऑपरेटर को लगता है कि आग लग गई है, इसलिए वो इमरजेंसी सिग्नल दे देता है, जिसे सुनकर सारे गार्ड्स भागने लगते हैं। जब ईस्टमैन सबको रोकने की कोशिश करता है तो एक गार्ड उसे भी उठा कर ले जाता है। यहाँ एडम अपने दोस्तों को आजाद करके अपने पिता के पास पहुँच जाता है। वो उनसे कहता है कि अगर वे उसके साथ नहीं गए तो वो ईस्टमैन को बता देगा कि वो भी एक वन मानुष है। हैरिसन को एडम की बात माननी पड़ती है और ये दोनों यहाँ से भागने लगते हैं, लेकिन इस लैब से बाहर निकलना इतना आसान भी नहीं है। वहीं एडम के घर में ईस्टमैन के एक गार्ड को एडम का बाल मिल जाता है, जिससे उन्हें पता चल जाता है कि वो भी अपने पिता की तरह एक वन मानुष है। तो मानुष और एडम जैसे तैसे करके लैब से तो बाहर निकल आते हैं, लेकिन तभी इनके सामने ईस्टमैन आ जाता है, जिसने एडम की माँ को भी पकड़ लिया था। वो हैरिसन को बेहोशी का इंजेक्शन लगाकर उसे नीचे खाई में फेंक देता है। जब ईस्टमैन एडम को पकड़ने लगता है तो एडम उसकी लैब में फायर कर देता है और वहाँ लीक हो रही गैस आग पकड़ लेती है, जिससे यहाँ एक बड़ा धमाका होता है और पुल टूटने लगता है, जिसके बाद एडम अपने पिता को बचाने के लिए नीचे आ जाता है, जहाँ उसे पता चलता है कि उसके पास भी अपने वनमानुष पिता की तरह हीलिंग पावर्स है, जिससे वो अपने पिता को ठीक कर लेता है। लेकिन तभी ईस्टमैन यहाँ भी पहुँच जाता है। वो जैसे ही इन पर हमला करने लगता है, तभी एडम की माँ उस पर बेहोशी का इंजेक्शन फायर कर देती है। यहाँ पर हम देखते हैं कि ईस्टमैन गंजा है, शायद इसीलिए वो वनमानुष पर एक्सपेरिमेंट्स करके बाल उगाने वाली कंपनी खोलना चाहता था, जिसके बाद वनमानुष जंगल छोड़कर अपने परिवार के साथ रहना शुरू कर देता है और ईस्टमैन को इलीगल एक्सपेरिमेंट्स करने के जुर्म में जेल हो जाती है।